हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में उत्तर प्रदेश राजस्व पुलिस एवं प्रशासन व्यवस्था से संबंधित प्रश्न है। UP police constable, UPSI सभी बहुत परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी है उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए। ये पहला प्रश्न दिया है, राजस्व विभाग के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण विभागाध्यक्ष कौन सा है? राजस्व विभाग में जो है राजस्व परिषद आता है, तो ऑप्शन जो है सी सही है, राजस्व परिषद। क्वेश्चन नंबर दूसरा दिया, भूमि अध्याय निदेशालय की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ सत्तासी में। उत्तर प्रदेश शासन के राजस्व विभाग में कितने अनुभाग हैं? उत्तर प्रदेश शासन के राजस्व विभाग में कितने अनुभाग हैं? ऑप्शन डी चौदह अनुभाग हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा देखते हैं, राजस्व अनुभाग दस में कौन सा कार्य निहित है? सार्वजनिक परिसंपत्तियों का पुनर्निर्माण। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखते हैं, उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग के अंतर्गत जिला गजेटियर विभाग की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर छठवां दिया है, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? योजना विभाग परिषद दिया है, स्थापना वर्ष दिया है। भूमि अध्याप्ति विभाग जो है उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था, उन्नीस सौ नवासी जो है गलत है, उन्नीस सौ सत्तासी। क्वेश्चन नंबर सतवां दिए है, राहत आयुक्त विभाग के अंतर्गत कौन सा कार्य सम्मिलित किया गया है? दैवी आपदाओं के समय आर्थिक सहायता प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर आठवां दिया है, राजस्व विभाग में आई ए एस तथा पी सी एस अधिकारियों के पदों का सृजन किस अनुभाग के अंतर्गत किया गया है? अनुभाग चार के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर आठवां दिया है, नौवां, उत्तर प्रदेश के समस्त खातेदार सह खातेदारों के लिए व्यक्तिगत बीमा योजना की शुरुआत कब कब की गई थी? 2004 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर दसवां दिया है, राज्य के भू अभिलेखों के रखरखाव का उत्तरदायित्व किसे सौंपा गया है?
जिलाधिकारी को। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद का न्यायिक मुख्यालय स्थित है। मुख्यालय उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद में है। क्वेश्चन नंबर जो है, उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश अधिनियम 1950 के अंतर्गत किया क्या प्रावधान है? 1950 के अंतर्गत क्या प्रावधान है? अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के भूमिहीन खेतिहर मजदूरों को अन्य जातियों के भूमिहीन खेतिहर मजदूरों पर वरीयता है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद का प्रशासनिक मुख्यालय स्थित है। प्रशासनिक मुख्यालय लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश में राजस्व परिषद की स्थापना कब की गई थी? 1831 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। तेरह मई 2007 के पूर्व से काबिज अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के व्यक्ति जिनके पास कृषि भूमि नहीं, उन्हें क्या माना गया है? असंक्रमणी भूमिधर माना गया है। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में की गई थी चकबंदी योजना। राजस्व विभाग के किस अनुभाग में बजट का प्रावधान है? अनुभाग तेरह में। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य राजस्व अनुभाग पाँच में सम्मिलित है? भारत, नेपाल, चीन, तिब्बत सीमा विवाद। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, जिला गजेटियर विभाग को किस वर्ष भारत सरकार से राज्य सरकार को स्थानांतरित कर दिया गया है? उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर बीस, उत्तर प्रदेश राज्य परिषद के न्यायिक तथा प्रशासनिक व्यवस्था को किस वर्ष पृथक कर दिया गया है? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं। भूमि अध्यातिप निदेशालय विभाग का प्रमुख कार्य है जनहित में कल्याणकारी परियोजनाओं के लिए भूमि सर्जन। क्वेश्चन नंबर बाईस दिया है। राजस्व परिषद में जिलाधिकारी के अधीन होते हैं उप जिलाधिकारी, तहसीलदार तथा लेखपाल। क्वेश्चन नंबर तेईस दिया है। राहत आयुक्त विभाग का कार्यालय स्थित है।
जवाहर भवन लखनऊ, जवाहर भवन लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं, लेखपाल प्रशिक्षण विद्यालयों की स्थापना को राजस्व विभाग के किस अनुभाग में रखा गया है? अनुभाग चार में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? राजस्व विभाग संबंधित क्षेत्र। तो ऑप्शन डी अनुभाग पाँच, छंटनी शुदा कर्मचारियों के समायोजन कार्य। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस दिया है, छब्बीस, पुलिस विभाग के प्रधान अधिकारी हैं। पुलिस विभाग के प्रधान अधिकारी हैं। तो ऑप्शन जो है डीजी, डीजीपी। कोई पुलिस अधिकारी गवर्नर से डीजीपी के मार्फत के सिवाय पत्र व्यवहार नहीं कर सकेगा। यह किस पैरा में वर्णित है? पैरा वन में। ऑप्शन डी सही है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस दिया है, ग्राम चौकीदार का मुख्य कर्तव्य है ग्राम चौकी पर पहरा देना। क्वेश्चन नंबर उनतीस, जिले में आपराधिक प्रशासन का प्रधान होता है डीएम। आपराधिक प्रशासन का प्रधान होता है डीएम होता है। क्वेश्चन नंबर तीस, अपराध रजिस्टर से किसी अपराध को निकाल देने के लिए किसकी मंजूरी आवश्यक है? डीएम की मंजूरी आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर इकतीस दिया है, रेलवे पुलिस से संबंधित अपराध के मामलों में अपराध रजिस्टर से किसी अपराध को निकालने के लिए किसकी मंजूरी आवश्यक है? DIG railway. Question number बत्तीस दिया है, जिले के पुलिस बल का प्रधान कौन होता है? जिले के पुलिस बल का प्रधान कौन होता है? पुलिस अधीक्षक होता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस दिया है, थाने का भारसाधक अधिकारी के अनुसार होता है उप निरीक्षक होता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस दिया है, पुलिस थाने का कार्यालय लिपिक रिकॉर्ड कीपर और लेखपाल होता है हेड कांस्टेबल होता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस दिया है, पुरस्कार रजिस्टर के रख रखाव की जिम्मेदारी किसे दी गई है? डीसीआरबी प्रभारी को। क्वेश्चन नंबर छत्तीस दिया है, चौकीदार की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? डीएम के द्वारा। चौकीदार अपने कर्तव्यों के पालन के लिए किसके प्रति उत्तरदायी है?
डीएम के। क्वेश्चन नंबर अड़तीस दिया है, सब इंस्पेक्टर के प्रशिक्षण ट्रेनिंग की अवधि होती है एक वर्ष। क्वेश्चन नंबर उनतालीस दिया है, पुलिस बल में निम्न में कौन सा निकाय अंतर्विष्ट रहते हैं? उपयुक्त सभी दिया है, सभी ऑप्शन जो है सही है। क्वेश्चन नंबर चालीस दिया है, निम्न में से कौन अधिकारी परिषद सहित गवर्नर द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? अधीक्षक और उससे उच्च पद के अधिकारी को। क्वेश्चन नंबर जो है इकतालीस दिया है, कांस्टेबल को निम्न में से कौन सा दंड नहीं दिया जा सकता है? दांडिक व्यायाम। क्वेश्चन नंबर बयालीस दिया है, मृत्युपरांत शव परीक्षा पोस्टमार्टम के लिए सिविल सर्जन को बुलाने का अधिकार किसे है? जिला मजिस्ट्रेट को है। क्वेश्चन नंबर तिरालीस दिया है, जिले में आपराधिक प्रशासन का प्रमुख कौन होता है? जिला मजिस्ट्रेट होता है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस दिया है, पुलिस अधिनियम 1861 के अंतर्गत विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है। पुलिस निरीक्षक के आवेदन पर मजिस्ट्रेट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस दिया है, उत्तर प्रदेश पुलिस रेगुलेशन के अनुसार एक आरक्षित निरीक्षक रिजर्व लाइन का कैसा अधिकारी होता है? प्रभारी अधिकारी होता है। क्वेश्चन नंबर छियालीस दिया, जब यह प्रतीत हो कि कोई विरुद्ध जमाव या बुलावा या शांति भंग हुई तथा पुलिस बल शांति के परीक्षण के लिए पर्याप्त नहीं है तो विशेष पुलिस अधिकारी नियुक्त किए जा सकते हैं। निरीक्षक की पंक्ति से अनिम पंक्ति के किसी पुलिस अधिकारी के आवेदन पर मजिस्ट्रेट के द्वारा मजिस्ट्रेट के द्वारा अन्य पुलिस बल नियुक्त किए जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस दिया है, उत्तर प्रदेश विनियम का कौन सा अध्याय घुड़सवार पुलिस से संबंधित है? घुड़सवार पुलिस से संबंधित है। अध्याय आठ। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस दिया है, केस डायरी के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? विवेचना अधिकारी के केस डायरी में स्थान व समय अभिलिखित करना चाहिए।
तो ऑप्शन डी सही है, जब और जहां पुलिस अधीक्षक ने अन्वेषण की प्रगति से संबंधित जानकारी के लिए उसे तलब किया जाए। क्वेश्चन नंबर जो है उनचास दिया है, पुलिस अधिनियम 1861 के अंतर्गत पुलिस शब्द में ऐसे व्यक्ति सम्मिलित हैं जो इस अधिनियम के अंतर्गत भर्ती किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर पचास दिया, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से, यूनाइटेड प्रोविंस। क्वेश्चन नंबर इक्यावन दिया है, उत्तर प्रदेश का वर्तमान स्वरूप निम्नलिखित में से किस दिन अस्तित्व में आया है? 9 नवंबर 2001। उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस है, उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस 1 नवंबर। क्वेश्चन नंबर जो है तिरपन दिया है, उत्तर प्रदेश का राज्याध्यक्ष राज्यपाल कहलाता है, बताइए उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्र राष्ट्रपति करता है, राज्यपाल। क्वेश्चन नंबर जो है चौवन दिया है, राज्य को संविधान द्वारा प्रदत्त सभी शक्तियों को प्रयोग करने एवं कार्य करने का अधिकार किसे प्राप्त है? मंत्रिमंडल को। क्वेश्चन नंबर पचपन दिया है, उत्तर प्रदेश में दो सदनीय व्यवस्थापिका है जिसमें से एक विधानसभा, बताइए दूसरी निम्नलिखित में से कौन सी है? विधान परिषद है। क्वेश्चन नंबर छप्पन दिया है, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी, बताइए दूसरी मुख्यमंत्री कौन है? कुमारी मायावती। क्वेश्चन नंबर सत्तावन दिया है, उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन निम्नलिखित में से किस पद्धति द्वारा होता है? एक संक्रमणीय पद्धति के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन दिया, यदि उत्तर प्रदेश विधानसभा में आंग्ल भारतीय प्रतिनिधित्व नहीं है तब राज्यपाल निम्नलिखित में से कितने सदस्यों को मनोनयन कर सकता है?
एक सदस्यों को मनो मनोनीत कर सकता है। क्वेश्चन नंबर उनसठ दिया है, उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? इलाहाबाद में। क्वेश्चन नंबर साठ दिया है, उत्तर प्रदेश में मंत्रिमंडल का कार्य राज्य की नीतियों का निर्धारण, कार्यपालिका पर नियंत्रण एवं विविध विभागों के मध्य समन्वय करना होता है। बताइए यह किसके प्रति उत्तरदायी होता है? विधानसभा के। उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की खंडपीठ निम्नलिखित कहाँ स्थित है? लखनऊ में। लोकसभा हेतु उत्तर प्रदेश में निर्वाचित संसद सदस्यों की कुल संख्या क्या है? अस्सी। भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संसद सदस्य चुने गए थे? अमेठी से। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त निम्नलिखित में से कौन से कौन थे या थी? विश्वम्भर दयाल। क्वेश्चन नंबर पचासी दिया है, पैंसठ। उत्तर प्रदेश के किस नगर में जहरीला पानी पीने से एक दर्जन से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई थी? आगरा में। क्वेश्चन नंबर छाछठ दिया है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के निर्वाचन हेतु किसकी हेतु किसी प्रत्याशी की आयु कितनी होनी चाहिए? विधानसभा के पच्चीस वर्ष। उत्तर प्रदेश विधानसभा में निम्नलिखित में से कितने निर्वाचित सदस्य हैं? विधानसभा में चार सौ तीन। उत्तर प्रदेश विधान परिषद में कुल सौ सदस्य हैं। बताइए इसके सदस्यों का कार्यकाल कितना निर्धारित है? छः वर्ष। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर या उत्तर प्रदेश के विशाल विस्तार को देखते हुए उच्च न्यायालय की खंडपीठ की स्थापना हेतु गठित जस्टिस जसवंत सिंह आयोग ने इसके किस स्थान की कानपुर। क्वेश्चन नंबर सत्तर दिया, उत्तर प्रदेश में तहसीलों की संख्या, उत्तर प्रदेश में तहसीलों की संख्या कितनी है? उत्तर प्रदेश में तहसीलों की संख्या जो है 305 है। उत्तर प्रदेश के किन मंडलों में जिलों की संख्या सर्वाधिक है? तो ऑप्शन जो है लखनऊ तथा कानपुर में। उत्तर प्रदेश के किस मंडल में सबसे कम जिले हैं? सहारनपुर में। उत्तर प्रदेश का कौन सा मंडल नवसृजित है? अलीगढ़। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर दिया है, स्वतंत्र भारत में उच्च प्रदेश स्वतंत्र भारत में उत्तर प्रदेश के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन थे। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर दिया है, स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश विधान परिषद के प्रथम सभापति कौन थे? चंद्रभाल। उत्तर प्रदेश विधानसभा का गठन सर्वप्रथम कब किया गया? एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस में। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा में कितने सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं? राज्यसभा में तो ऑप्शन जो है इकतीस। इलाहाबाद उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या है पंचानवे। क्वेश्चन नंबर उन्यासी दिया है, उत्तर प्रदेश में लोक अदालतों की शुरुआत कब से की गई? उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में। उत्तर प्रदेश को कितने न्यायिक जिलों में बांटा गया है? छियालीस। क्वेश्चन नंबर इक्यासी दिया है, उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त संगठन बना उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में। निम्न में से कहाँ नगर निगम नहीं है? रायबरेली में नगर निगम नहीं है। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस वर्ष पंचायती राज प्रणाली का शुभारंभ हुआ था?
उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? त्रिस्तरीय है। क्वेश्चन नंबर पचासी दिया है, ग्रामीण क्षेत्रों में शासन प्रबंध एवं विकास हेतु किस संस्था का गठन किया गया है? जिला पंचायत का। क्वेश्चन नंबर छियासी दिया, उत्तर प्रदेश में कवाल शहर निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? मेरठ। क्वेश्चन नंबर सतासी दिया, उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे न्यायमूर्ति राजेश्वर सिंह। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी दिया है, जिला पंचायत का सदस्य बनने हेतु किसी प्रत्याशी को कम से कम कितनी आयु का होना चाहिए? इक्कीस वर्ष, कम से कम इक्कीस वर्ष का होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नवासी दिया है, उत्तर प्रदेश में नगर पालिका के गठन हेतु किसी नगर का जनसंख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? नगर पालिका में जनसंख्या जो है एक लाख होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर जो है नब्बे दिया है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है। सिद्धार्थनगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर, संत रविदास नगर। उत्तर से दक्षिण अनुक्रम है। क्वेश्चन नंबर जो है इक्यानवे देखते हैं, उत्तर प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे सरोजिनी नायडू। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों में से किस एक नगर में नगर निगम नहीं है? फैजाबाद। क्वेश्चन नंबर तिरानवे दिया है, यूपी को समय समय पर दिए गए नामों को संबंधित वर्षों से सुमेलित करें तथा कूट से उत्तर प्राप्त करें। उत्तर, ये उत्तर प्रदेश का नाम दिया है और सन दिया है, तो ऑप्शन जो है सी सही है। उत्तर पश्चिमी प्रांत जो है उन्नीस सौ अठारह सौ छत्तीस में। क्वेश्चन आगरा और अवध अठारह सौ सतहत्तर में। संयुक्त प्रांत उन्नीस सौ सैंतीस में। उत्तर प्रदेश जो है 1950 में अस्तित्व में आया। क्वेश्चन नंबर जो है चौरानवे दिया है, उत्तर प्रदेश में किसी नगर का मेयर, किसी नगर का मेयर, ऑप्शन जो है बी सही है, नगर का प्रथम नागरिक होता है, नगर निगम का पदेन सदस्य होता है, कार्यकारिणी समिति का पदेन सभापति भी होता है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे दिया है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से उत्तर देना है। तो ऑप्शन जो है डी सही है। अंबेडकर नगर जो है अकबरपुर, कानपुर देहात, अकबरपुर सिटी, जालौन, उरई, सिद्धार्थनगर, नौगढ़। तो ऑप्शन जो है डी सही है। क्वेश्चन नंबर छियानवे दिया है, निम्नलिखित नगरों में कौन सा राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश में अवस्थित है? ऑप्शन डी दूसरा खुर्जा, करनाल, रोहतक, ये जो है लखनऊ में स्थित है। क्वेश्चन नंबर जो है सत्तानवे दिया है, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी, राजकीय पक्षी उत्तर प्रदेश का कौन सा है? सारस। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे दिया है, मिलान करना इसमें, जालौन, कानपुर देहात, संत कबीर नगर, कुशीनगर। ऑप्शन ए सही है। जालौन जो है औराई में है। कानपुर देहात, कानपुर देहात अकबरपुर, संत कबीर नगर, पडरौना, कुशीनगर, नौगढ़। क्वेश्चन नंबर सौ देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा जनपद इलाहाबाद जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता है? इलाहाबाद। चित्रकूट जो है इलाहाबाद के जनपद से सीमा नहीं लगाता है। क्वेश्चन नंबर जो है एक सौ एक देखते हैं, वर्तमान में लखनऊ में निम्न में से कौन से हैं?
ये सभी जल संस्थान, जगह नगर निगम विकास प्राधिकरण, जिला नगरीय विकास प्राधिकरण। क्वेश्चन नंबर 102 देखते हैं। उत्तर प्रदेश जनहित गारंटी अधिनियम 2011 प्रावधान करता है लोगों की प्रतिदिन की आवश्यकताओं से संबंधित उपलब्धि है। तो ऑप्शन जो है डी सभी सही है, ऑप्शन डी। एक सहज तरीके से, एक समयबद्ध तरीके से तेरह चिन्हित सेवाओं की ब्रेक इवन आर्थिक सिद्धांत पर।